हेलो दोस्तों, जय हिंद टू एवरीवन। तो दोस्तों आज अपनी इस वीडियो में करने वाले हैं एसएसबी हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन का जो टेक्निकल सब्जेक्ट है दोस्तों, वो पेपर अपन इसमें करने वाले हैं। लास्ट ईयर का दोस्तों ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है ये। बट दोस्तों ये थोड़ा सा इजी लेवल था दोस्तों उस टाइम 2018 के अंदर दोस्तों रिक्रूटमेंट आई थी। बट दोस्तों अभी जो है थोड़ा सा कंपटीशन आपका हाई रहने वाला है। यानी दोस्तों कंपटीशन अपन नहीं बोल सकते, बट दोस्तों पेपर कहीं ना कहीं जो है इससे थोड़ा सा हार्ड पेपर आपका इस बार रहने वाला है। क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं पाँच साल पहले कंपटीशन क्या था और अभी जो है दोस्तों 2023 आ चुकी है। तो इस टाइम दोस्तों भयंकर कंपटीशन है। तो दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मैं थोड़ा जल्दी में ये क्वेश्चन करवाने वाला हूं दोस्तों, टाइम नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों आपके कमेंट देखने के बाद दोस्तों वीडियो बनाना जरूरी हो गया था। काफ़ी कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे कि सर जो है आप वीडियो अपलोड ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों वीडियो तो मैं आपके लिए बना रहा हूं, बट दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट्स जो हैं सही कमेंट नहीं करते हैं दोस्तों, उनको क्वेश्चन पूछने का तरीका भी पता नहीं है दोस्तों। अगर आपको कोई भी दोस्तों डाउट है तो आप प्रॉपरली अच्छा कमेंट करके दोस्तों आप जो है अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। दोस्तों रिप्लाई करने में भी इंटरेस्ट आता है। बाकी दोस्तों मैं इग्नोर कर देता हूं, काफ़ी कैंडिडेट जो है ऐसे ही कमेंट कर देते हैं, इसके बारे में बताइए। यानी दोस्तों आप गुस्सा दिखा रहे हो या क्वेश्चन पूछ रहे हो, तो दोस्तों एक तरीका होता है कमेंट करने का भी। तो चलो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूं। तो दोस्तों ये जो है आपका सेकंड पेपर है दोस्तों, दो आवर का इसमें टाइम दिया गया था पिछली बार, बट दोस्तों इस बार जो है आपका मेरिट जो है आउट ऑफ डेढ़ सौ में से जाने वाली है। क्योंकि दोस्तों पिछली बार जो है दो पेपर हुआ था। फर्स्ट पेपर जो है मैंने आपको करवाया था वो ओनली क्वालिफाइंग नेचर का था। उसके बाद जो कट ऑफ दोस्तों रही थी वो टेक्निकल सब्जेक्ट पे रही थी। बट दोस्तों इस बार जो है आपकी फाइनल मेरिट जो है डेढ़ सौ मार्क्स में बनने वाली है। तो चलो दोस्तों टाइम वेस्ट करते बिना ही अपन जो है क्वेश्चन कर लेते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन जो है केमिस्ट्री से पूछा गया है, ऑक्सीजन का एक अणु एसटीपी पर के बराबर होता है। तो दोस्तों इसमें आपका आने वाला है ए ऑप्शन। दोस्तों अगर आपको कोई भी क्वेश्चन गलत लगता है तो आप जो है कमेंट करके जरूर बता दीजिए। द्रव्यमान संरक्षण के नियम अनुसार निम्नलिखित अभिक्रियाओं में से कौन सा सही नहीं है? तो दोस्तों इसमें से जो है ये बी वाला ऑप्शन सही नहीं है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं मोल किसकी ऐसा इकाई है। तो दोस्तों ये जो है आपका पदार्थ की मात्रा यानी अमाउंट्स ऑफ the substance.
उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन है सी एच फोर के 32 ग्राम का दहन करने पर एच टू ओ की कितनी मात्रा उत्पन्न होती है? तो दोस्तों इसमें जो आपका रहने वाला है 72 ग्राम। अगला क्वेश्चन है ऑक्सीजन में ऑक्सीकरण में होता है। तो दोस्तों इसमें जो है हाइड्रोजन की इसमें लॉस होता है, यानी हानि होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है रेडॉक्स अभिक्रिया। तो दोस्तों रेडॉक्स अभिक्रिया में आपको पता है ऑक्सीडेशन भी होता है और दोस्तों इसमें रिडक्शन भी होता है, यानी अपचयन और ऑक्सीकरण दोनों होता है। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन डी आपका आने वाला है। उसके बाद अगला है समावयवी यौगिक युग्म है, यानी समावयवी यौगिक कौन सा है? तो दोस्तों इसमें जो है आपका डी इसमें रहने वाला है butane and two methyl propane. अगला है दोस्तों साबुन का प्रतिफल है बी ग्लिसरॉल। दोस्तों मैं थोड़ा आपको फास्ट क्वेश्चन कराने वाला हूं, टाइम दोस्तों नहीं मिल पाता है। उसके बाद दोस्तों अगला है मिश्र धातु है, एक समांगी मिश्रण है। उसके बाद एक धातु के उसके पतले तार बनाने की जो क्षमता होती है उसको क्या बोलते हैं? तो दोस्तों उसको बोलते हैं डक्टिलिटी, यानी लचीलापन। अगला है दोस्तों 11 नंबर का अम्ल राज का गठन क्या है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है बी इसका ऑप्शन रहने वाले सांद्र एच सी एल और सांद्र एच एन ओ थ्री का थ्री अनुपात वन। तो दोस्तों ये टेंथ में भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, टेंथ की जो बुक थी दोस्तों साइंस की उसमें। उसके बाद दोस्तों निम्न में से कौन सा यौगिक जो है आयनिक यौगिक नहीं है? तो दोस्तों 12 में जो है सी सी एल फोर ये आपका यौगिक नहीं है। अगला है भूपर्पटी में अधिकतम बहुतायत में पाए जाने वाला तत्व जो है इसमें है एल्यूमिनियम और फेरिक, यानी दोस्तों एल्यूमिनियम और लोहा। अगला है दोस्तों बॉक्साइट में सामान्य रूप से मिलने वाली अशुद्धि कौन सी है? तो दोस्तों इसमें आपका रहने वाला है C option F E two O three. अगला है दोस्तों निम्न में से कौन से लोहे का खनिज है? तो दोस्तों इसमें जो है आपका मैग्नेटाइट है, तो दोस्तों इसमें तो मैग्नेटाइट ही है। अगला है सोने व चांदी के निष्कर्षण में साइनाइड आयन के साथ लीचिंग करना होता है, बाद में चांदी के द्वारा वापस पा ली जाती है। तो दोस्तों इसमें जो आपका रहने वाला है डी, यानी जेड एन के साथ विस्थापन। बाकी दोस्तों आपको जो है ये सत्रह का क्वेश्चन दोस्तों थोड़ा लंबा है, तो आपको मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता देता हूं, आप पॉज करके देख लेना। सत्रह क्वेश्चन में आपका आंसर आने वाला है सी। अगला है दोस्तों अठारह का पिग लोहे, यानी दोस्तों जो पिग लोहा होता है, कच्चा लोहा होता है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अशुद्धि के रूप में अधिकतम मात्रा में उपस्थित रहता है? तो दोस्तों इसमें जो आपका आने वाला है कार्बन।
अट्ठारह का दोस्तों ए ऑप्शन आपका रहने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सा शामक औषधि यानी शांत करने वाली दवा के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो दोस्तों ये जो है आपका वेलियम। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एंटीबायोटिक नहीं है? तो दोस्तों इसमें है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है ये कोई एंटीबायोटिक नहीं है। तो दोस्तों अगला जो है आपका 20 क्वेश्चन दोस्तों इसमें आपके केमिस्ट्री से पूछे गए थे। उसके बाद अपन बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स के क्वेश्चन के बारे में। तो दोस्तों इसका मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताने वाला हूं। इसमें आपका आंसर रहने वाला है सी, यानी यानी ए का दोस्तों मान इसमें टू थ्री फोर और बी का मान है थ्री और फाइव, तब ए यूनियन बी का मान क्या होगा? तो दोस्तों इसमें रहने वाला है सी। उसके बाद दोस्तों ये पूछा गया है आपसे किसी सेट के लिए ए, तो दोस्तों इसमें जो है आपका 22 के में रहने वाला है ए ऑप्शन। तो दोस्तों मैं आपको मैथमेटिक्स का डायरेक्ट आंसर बताने वाला हूं, इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो दोस्तों तेईस के में जो है आपका बी ऑप्शन इसमें रहने वाला है, आप पॉज करके दोस्तों देख सकते हैं। चौबीस का जो क्वेश्चन है दोस्तों इसमें आपका डी आंसर रहने वाला है, यानी उपरोक्त सभी इसमें सही है। उसके बाद दोस्तों अगला है sine two n pi plus x का मान जो है इसमें दोस्तों साइन एक्स इसमें रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों one plus tan square x बराबर होता है दोस्तों सेक स्क्वायर एक्स, गणितीय कथन में शामिल होता है। तो दोस्तों सत्ताईस का जो है बी गणितीय संबंध। अगला है दोस्तों, अगला जो है गणितीय प्रेरण का पहला सिद्धांत है। यदि ए का मान वन सत्य है अर्थात बी पी एन एन बराबर ए के लिए सत्य है तो पी एन का मान क्या इसमें क्या रहने वाला है? तो दोस्तों अट्ठाईस का जो है आपका इसमें बी रहने वाला है, ए सभी एन के लिए है। तो दोस्तों आइटा 19 का मान क्या रहने वाला है? तो दोस्तों ये जो है आप प्रॉपर तरीके से आप कर सकते हैं, इसका माइनस आइटा इसका रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका क्वाड्रिक इक्वेशन से पूछा गया है, नहीं वर्ग समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो के कोई वास्तविक मूल नहीं होंगे यदि विभेद डी बराबर B square minus four A C होगा। तो दोस्तों इसमें आपका रहने वाला है डी लेस देन जीरो। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका minus three x plus y, तो दोस्तों इसका जो है आपका आंसर रहने वाला है इकतीस, यानी सी, सी इसमें रहने वाला है, एक्स की वैल्यू रहने वाली है फोर से ग्रेटर देन। उसके बाद दोस्तों अगला जो है x square greater than equal zero सभी के लिए डी इसमें रहने वाला है, सभी के लिए दोस्तों इसमें उपरोक्त सभी आने वाला है। तो दोस्तों इस बार जो है आपका पेपर ऐसा नहीं आने वाला है। दोस्तों 2018 का कंपटीशन था, अभी 2023 आ चुकी है दोस्तों। अभी भयंकर कंपटीशन जो है आपका रहने वाला है पेपर का। दोस्तों अदर रिक्रूटमेंट की बजाय इसमें कैंडिडेट कम हो सकते हैं, बट पेपर लेवल आपका एक नंबर का पेपर लेवल आने वाला है।
आप किसी भ्रम में ना रहें। तैतीस के में दोस्तों फाइव इसका आंसर आने वाला है। उसके बाद दोस्तों चौंतीस का जो है इसमें बी इसका रहने वाला है गुणोत्तर श्रेणी। उसके बाद दोस्तों अगला जो है पैंतीस का, पैंतीस में सी इसमें ऑप्शन रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों बिंदु, तो दोस्तों ये जो है आपको रेखा का समीकरण याद करना है। तो दोस्तों आप जो इसका स्क्रीनशॉट लेके जो है डायरेक्ट आंसर आप देख सकते हैं। दोस्तों मैं आपको आंसर इसमें बता देता हूं, आप मैथमेटिक्स वाले दोस्तों आप निकाल के देख लेना, एकदम एक्यूरेट दोस्तों ये आंसर मैं आपको बता रहा हूं। उसके बाद सैंतीस का है बिंदु, तो दोस्तों सैंतीस के में आपका सी ऑप्शन रहने वाला है इसमें। उसके बाद दोस्तों एक्स स्क्वायर बराबर वाई स्क्वायर बराबर एक्स परवलय की समरूपता की दूरी है, तो दोस्तों ये अड़तीस के में आपका बी ऑप्शन रहने वाला है एक्स एक्सिस पे। उसके बाद दोस्तों उनचालीस के में आपका रहने वाला है बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों चालीस नंबर का, इसमें रहने वाला है बी। उसके बाद दोस्तों इकतालीस का जो है इसमें आपका रहने वाला है बी ऑप्शन एक्स एक्सिस पे। उसके बाद दोस्तों अगला है साइन एक्स प्लस ए का एक्स के सापेक्ष अवकलन क्या होगा, तो दोस्तों बयालीस का आपका रहने वाला है सी, यानी कोस एक्स प्लस वन। अगला है इसमें से कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति का एक मान नहीं है, तो दोस्तों इसमें जो है आपका डी रहने वाला है मानक विचलन यानी स्टैंडर्ड डिविएशन। अगला है दोस्तों चौवालीस का, चौवालीस के में आपका सी रहने वाला है, एक आंसर इसमें आने वाला है। अगला है दोस्तों इसमें एक वर्ग आयु वह आयु होता है जिसमें स्तंभों की संख्या के बराबर पंक्तियों की संख्या होती है। रिक्त आयु वह आयु होता है जिसमें सभी घटक जो हैं शून्य होते हैं। अगला है दोस्तों सैंतालीस का, सैंतालीस के में बी ऑप्शन रहने वाला है जीरो और अड़तालीस के में दोस्तों रहने वाला है फोर्टी एट में सी ऑप्शन यानी तेईस। उसके बाद दोस्तों अगला जो है इनमें से कौन सा फलन हर जगह संतत है, तो दोस्तों उनचालीस के में रहने वाला है डी कोस एक्स। उसके बाद दोस्तों F X F X sine inverse cos x है, तो दोस्तों इसका आपसे फंक्शन पूछा गया है, पचास के में आपका रहने वाला है बी ऑप्शन यानी सतत एक्स बराबर जीरो। अगला दोस्तों क्वेश्चन है वी बराबर four by three pi r cube घन इकाइयों के किस दर पर वी बढ़ रहा है तब आर बराबर टेन और d r upon d t equal zero point zero one. तो दोस्तों ये जो है इक्यावन में आपका फोर पाइस में रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों शंकु के आयतन में उसके आधार की त्रिज्या के साथ बदलाव होता है, तो ये बावन के में आपका रहने वाला है फोर पाई आर स्क्वायर. अगला दोस्तों एक्स की फाइव फाइव का जो है समाकलन आपका इंटीग्रेशन इसमें करना है, तिरपन नंबर के में आने वाला है सी।
अगला दोस्तों साइन एक्स का समाकलन बी। तो दोस्तों पिछली बार जो है काफ़ी हद तक जो है क्वेश्चन पेपर इजी ही आया था। उस टाइम दोस्तों ओबीसी की कट ऑफ जहाँ तक मुझे याद है छप्पन इसमें कट ऑफ गई थी। बाकी दोस्तों ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं है, एकदम इजी पेपर है ये, पर दोस्तों इस बार इजी पेपर नहीं आने वाला है, ये आप अपने दिमाग में रखें। पिचपन का दोस्तों रहने वाला है सी ऑप्शन दो। अगला है दोस्तों सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसमें दोस्तों लगभग चालीस से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं आपको मैथमेटिक्स के। तो दोस्तों चालीस क्वेश्चन इसमें आए थे मैथमेटिक्स के। उसके बाद सत्तावन का क्वेश्चन के अपन बात कर लेते हैं। इसमें रहने वाला है दोस्तों y sine x equal x plus y. अगला है दोस्तों वेक्टर यूनिट से आपसे पूछा गया है, तो दोस्तों इसमें जो है आपका अट्ठावन के में बी ऑप्शन रहने वाला है, आप दोस्तों निकाल के देख लेना। अगला है दोस्तों यदि सदिश ए वेक्टर बी वेक्टर समांतर हैं तो दोस्तों उनसठ के में रहने वाला है बी ऑप्शन। उसके बाद दोस्तों साठ के क्वेश्चन में रहने वाला है डी यानी एक अनुपात दो। इसके बाद दोस्तों अपन कर लेते हैं बात अपने फिजिक्स के बारे में। सोनार का सिद्धांत जो होता है दोस्तों वो रहता है बी यानी ध्वनि का परावर्तन। अगला है दोस्तों लंबी दूरी को मापने के लिए जो है किसका उपयोग किया जाता है, तो दोस्तों बासठ के में आएगा पैरालेक्स मेथड यानी लंबन विधि। गति के कारण को जाने बिना गति का अध्ययन होता है, इसमें दोस्तों सी के में रहने वाला है, सी रहने वाला है नहीं सुसंगत विज्ञान यानी काइनेटिक काइनेमेटिक्स। अगला दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, इसको मैं नहीं पढ़ रहा हूं, आप जो है इसको पढ़ लेना। अगला है एक प्रोजेक्टाइल का मार्ग होता है परवलयाकार, तो दोस्तों इसमें जो है पैराबोला होता है। अगला जो है समतल में गति का मतलब है सी यानी एक्स और वाई दोनों निर्देशांक बदल रहे हैं। न्यूटन के गति के पहले नियम को भी जाना जाता है, तो दोस्तों आप इसको मान सकते हैं जड़त्व का नियम। उसके बाद दोस्तों अगला जो है एक न्यूमेरिकल है, ये आप जो है निकाल लेना। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, 68 का ऑप्शन आपका सी रहने वाला है, पाँच न्यूटन। कार्य के इकाई की तरह ही जो है सी यानी ऊर्जा की आपकी इकाई रहने वाली है, एक किलो वाट बराबर होता है 3.6 गुणा दस की पावर छः जूल। अगला दोस्तों 71 का गुरुत्व का केंद्र वह बिंदु है जहां पर शरीर का द्रव्यमान केंद्रित होना माना जाता है। अगला है दोस्तों 72 का जो है कोणीय वेग का इकाई है रेडियन प्रति सेकंड। जैसे ही हम पृथ्वी की सतह से ऊपर चढ़ते हैं गुरुत्वाकर्षण के कारण जो त्वरण जो है वो कम हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन इसमें आने वाला है। केपलर के पहले नियम के अनुसार ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं अंडाकार कक्ष में, यानी अगला है दोस्तों 75 का। 75 का है शरीर का गुण जिसके कारण विकृत बलों को हटाने के बाद उसका आकार वापस आ जाता है। तो दोस्तों आप इसको क्या बोलते हैं? 75 में रहने वाला है प्रत्यास्थता, इलास्टिसिटी। बालाघात की इकाई दोस्तों, बालाघात की इकाई जो है दबाव इसमें, प्रेशर इसमें माना गया है। अगला है बॉयल के नियम, निम्न में से क्या स्थिर रहता है? तो दोस्तों आपको पता है बॉयल, बॉयल का नियम में क्या स्थिर रहने वाला है। तो, तो बॉयल का दोस्तों अगर किसी चीज़ को आप बॉयल करोगे तो आपको उसका तापमान जो है इंक्रीज करना पड़ेगा। ऐसे जो है आपको याद रख सकते हैं, इसमें तापमान इसमें आपका कांस्टेंट रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है आदर्श गैस समीकरण का। गैस के एक मोल के लिए आदर्श गैस समीकरण आपका क्या हो सकता है? तो दोस्तों इसमें जो है 78 में आपका डी ऑप्शन लेना है, P V equal to N R T, R T, इसमें आर टी दिया हुआ है दोस्तों, बाकी एन आर टी भी आप इसमें मान सकते हैं। पर दोस्तों इसमें आंसर जो है यही दिया हुआ, ध्वनि तरंगे हैं, ये है यांत्रिक तरंगे यानी मैकेनिकल वेव्स हैं। चार्ज का परिणामीकरण बताता है, यानी दोस्तों आपका 80 नंबर में रहने वाला है बी। कूलाम्ब के नियम के अनुसार जो है उपरोक्त सभी सही हैं। विद्युत विभव इकाई है, विद्युत विभव इकाई है वोल्ट का। तो दोस्तों काफ़ी आप मान सकते हैं काफ़ी लेवल का इजी क्वेश्चन पेपर था दोस्तों उस टाइम। तो दोस्तों आपकी मांग थी कि सर जो है ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आप लाए, तो दोस्तों ये जो है मैं आपके सामने ओरिजिनल क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तिरासी नंबर का है, एक माइक्रोफेरेड का मतलब होता है दस की पावर माइनस छः फेरेड। ओम के नियम के अनुसार जो है V proportional to आई। विद्युत आवेश के प्रवाह को जाना जाता है 85 का में आपका रहने वाला है डी, विद्युत धारा। अगला है तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पता करने के लिए जो है कौन सा नियम दोस्तों अपनाया जाता है? तो दोस्तों 86 में आपका रहने वाला है सी ऑप्शन, दाएँ हाथ हाथ के अंगूठे का नियम। अगला है निम्न में से कौन सा अनुचुंबकीय पदार्थ है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पे, ये क्वेश्चन जो है दोस्तों आपको हर एग्जाम में देखने को मिलेगा, अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय और अतिचुंबकीय। ये दोस्तों आपको हर एग्जाम में कहीं ना कहीं टेक्निकल का जो भी एग्जाम होगा दोस्तों आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको इसको एकदम से रट लेना है। एल्यूमिनियम। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत दिया गया था, तो दोस्तों ये जो है फेरेड के द्वारा दिया गया था। अगला है विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्पन्न होती हैं परिवर्तनीय विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र।
अगला है, एक उत्तल लेंस के लिए आवर्धन माइनस वन के बराबर होता है, तब ऑब्जेक्ट रखा होता है, यानी ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है? तो दोस्तों टू एफ पे जो है रखा हुआ है। परावर्तन के संदर्भ में यानी संबंध में यदि आई बराबर जीरो है तो आर का मान क्या होगा? तो दोस्तों इसमें जो है आपका आंसर रहने वाला है सी, यानी आर का मान इसमें जीरो रहने वाला है। विद्युत स्रोत से उभर रहे तरंगाग्र क्या होंगे? तो दोस्तों ये जो है आपके बेलनाकार हो सकते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको देख लेना है एक बार। अगला है बोहर की परिणामिक स्थिति, यानी बोहर्स का जो क्वांटि क्वांटिजेशन जो कंडीशन है दोस्तों वो आपका रहने वाला है एल बराबर N N H upon two pi. अगला दोस्तों परमाणु का न्यूक्लियस सकारात्मक है, यानी nucleus of the atom is the positive due to, तो दोस्तों इसमें आपका रहने वाला है सी, प्रोटॉन की उपस्थिति की वजह से। अगला दोस्तों इलेक्ट्रिक मोटर का एक उदाहरण है जो ऊर्जा को परिवर्तित करता है, तो दोस्तों ये है विद्युत ऊर्जा को से यांत्रिक ऊर्जा में। अगला है दोस्तों वोल्टेज रेगुलेटर में इस्तेमाल डायोड, तो दोस्तों इसमें है जेनर डायोड। दोस्तों गेट से इसमें दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। गेट जिसमें एक इनपुट और एक ही आउटपुट होता है उस गेट को बोलते हैं दोस्तों नोट गेट। अगला दोस्तों नैंड गेट, तो दोस्तों इसमें जो आपका नैंड गेट का संयोजक कौन सा होता है? तो दोस्तों आपका होता है नोट प्लस एंड गेट को अगर आप कॉम्बिनेशन करते हैं तो नैंड गेट जो है आपको प्राप्त होता है। उसके बाद दोस्तों 99 का आपका है सिग्नल जो स्पंद के रूप में को जाना जाता है, यानी signal which are in the form of the pulse is known as, तो दोस्तों इसमें जो है डिजिटल। तो दोस्तों कहीं ना कहीं टेलीकम्युनिकेशन से भी आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों मैंने इससे पहले जब आपकी रिक्रूटमेंट आई थी उस टाइम दोस्तों मैंने आपको ए टू जेड इसका सिलेबस बता दिया था, उससे बाहर आपका सिलेबस नहीं आने वाला है। जो कैंडिडेट बिलीव करते हैं दोस्तों वो जो है सिलेबस को देख लेना, अदरवाइज आप अपनी मर्जी से भी स्टडी कर सकते हैं। दोस्तों मेरा काम है आपको गाइड करना, बाकी आप जो है मानो ना मानो आपकी मर्जी है। तो संचार में लेन का मतलब क्या होता है, यानी एल ए एन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो दोस्तों इसमें रहने वाला है लोकल एरिया नेटवर्क। तो दोस्तों आपका जो है क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों इतना मेहनत आपके लिए मैं कर रहा हूं, तो आपको और कुछ मैं आपसे नहीं मांग रहा हूं, ओनली एक सब्सक्राइब आपको देना है। और दोस्तों आपको ये वीडियो जो है सभी ग्रुप में शेयर कर देना है, और साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।